दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है लोटस आयरवेदा इंडिया में पत्ते के फायदे रुदय स्वास्त्य, मधुमेह, त्वचा रूप और बालो सहित अन्यकई पीमारियों के लिए होते हैं कस्टड अपल लीव का उप्यू उनके त्वरित उपचार शमता और और औशधिय गुण के कारण किया जाता है शरीफा की पत्ति से लाप प्राप्त करने के लिए आप इसे सीधे ही त्वचा में लगा सकते हैं इसकी पत्तियों को उबालना और इनका सेवन करना काफी फायदे मन माना जाता है शरीफा के पत्तों में और शदिय गुण होते हैं जिसके कारण इसका इस्तमाल कई स्वास्ते समस्याओं में किया जाता है जानकारों के अनुसार सीताफल के पत्तियों के बहुत से पोशक्तत्व होते हैं जो स्वास्तेलाब दिलाने में सहायक होते हैं आयूर्वेद विशेशग्यों के अनुसार सीताफल के पत्तियों से प्राप्त होने वाले कुछ लाभों के बारे में आज हम इस विडियो में बताने जा रहे हैं डियाबिटीज रोगियों के लिए आयूर्वेदिक उपचार के रूप में सीताफल के पत्ते इस्तमाल किये जा सकते हैं सीताफल के पत्तों में फाइबर भरपूर मात्रा में होता है इसलिए ये पत्तिया हमारे शरिर में चीने की अवशोशन को धीमा करने में सहायक होती है जिससे वे रक्तशरकरा के सर को नियंतरित करने में मदद करती है फाइबर धीरे धीरे पश्टा है जिसके कारण यहां आपके रक्तशरकरा के स्तर में अचानक स्पाइक्स का कारण नहीं बनता है इस प्रकार सीता फल के पत्तों के फायदे आपके पाचन तंत्र को भी स्वस्त रखने में मदद करते हैं मधुमेह के लक्षनों को नियंतरित करने के लिए आप शरीफा की दो से तीन पत्तियों को पानी में उबाल सकते हैं इस मिश्रण को सुबै खाली पेट पी सकते हैं ऐसा करने पर रक्तशरकरा के स्तर को संतुलीद करने में मदद मिल सकती हैं जिन लोगों को रुदय संबंधी रोग है वे सीताफल की पत्ति का उपयोग आयूरवेदिक औशदी के रुप में कर सकते हैं क्योंकि सीताफल के पत्तों में मौजुक पोशक तत्वों में पोटैशियम और मैगनेशियम अच्छी मात्रा में होते हैं ये घटक रुदय की मासपेशियों को आराम देने में मदद करते हैं इसके अलावा सीताफल के पत्ते पोटैशियम और मैगनेशियम की उपस्थिती के कारण उच्छ रक्तचाप को कम करने में मदद करते हैं जो रक्तवाहिकाओ के फैलाव को बढ़ावा देकर रक्तच के प्रवाह को बहतर बनाते हैं सीताफल के पत्तों का इस्तमाल शारिरिक्षमता और शक्ति को बढ़ाने के लिए किया जाता है क्योंकि इन औशदियों पत्तों में बहुत से पोशक तत्व होते हैं और खनीचपदार्थ होते हैं जिनके आवशक्ता हमारे शरीर को होती हैं शायरिक शक्ति को बढ़ाने के लिए आधा कब पानी में दो से तीन सीता फल के पत्तों को उबाले और चाय के रूप में इसका सेवन करे यह हरबल चाय आपके चाय पचाय दर और उर्जा के स्तर को बनाए रखने में मदद कर सकती है और शद्यगुणों से भरपूर सीता फल के पत्ते तवचा सम्मंदे समस्याओ के लिए भी फायदेमन होते हैं इन पत्तों में एंटियोक्सिडन्ट की भरपूर मात्रा होती हैं यह एंटियोक्सिडन्ट पचा को सूरज की धूप से होने वाले शती से बचाते हैं इसके अलावा सीताफल के पत्तों के गुण त्वचा कोशिकाओ को नुकसान पहुचाने वाली फ्री रैडिकल्स के प्रभाव को भी कम करने में सहायक होते हैं विटमिन A और विटमिन C की मौजूद्गी के कारण भी सीताफल के पत्ते त्वचा के लिए फायदे मन होते हैं यह जूरियों मुहासे को रोकने और स्वस्थ चमक्ती त्वचा को बनाये रखने में मदद कर सकते हैं सीताफल के पत्तियों का इस्तिमाल त्वचा सम्मंधी समस्याओ और घाव उपचार के लिए भी किया जा सकता है त्वचा में मौजूद घाव की यदिसही तरीके से सफाई नहीं होती है तो घाव में मवात बन सकता है जो घाव को गंफीर बना सकता है लेकिन इस तरह के खुले घाओं का प्राकृतिक उपचार करने के लिए सीताफल के पत्तों का प्रयोग किया जा सकता है क्योंकि इन पत्तियों में एंटी इंप्लामेट्री गुण होते हैं सीताफल के पत्तियों का रस निकाले और घाव में इस रस को लगाए पत्तियों का रस प्रभावी रूप से घा उपचार करने में मदद कर सकता है सही तरीकों से और कम मात्रा में सीताफल की पत्तियों का इस्तमाल करने से किसी भी प्रकार के नुकसान की जानकारी नहीं है लेकिन यदि आप इनका अधिक इस्तमाल करते हैं तो हो सकता है आपको इससे कुछ नुकसान देखने को मिले। सीताफल की पत्ती फाइदों का भंडार है। जब इन्हें सही तरीके से लगाया या खाया चाता है तो वे आपके स्वास्ते के लिए चमतकार कर सकते हैं। तो यदि आप अब तक सीताफल की पत्तियों का इस्तमाल नहीं करते थी तो इसके इतने सारे फाइदों को जानकर अब आप इसका इस्तमाल जरूर करेंगी। और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे विडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीशिए और देख दे रहिए लोटस आयूर्वेदा इंडिया